च्छतिस गड़ के संभाग में भाश्पा कार्यकरता किसानों की मांगों को लेकर आगे आ रहे हैं आपको बता दे कि कार्यकरताओं ने भटगाओं मंडल के नवा पारा चोक में धरना प्रदर्शन कर चक्का जाम कर दिया चक्का जाम को लेकर काफी देर तक जाम भी लगा रहा इस ओरान कार्यकरताओं ने चेताते हुए कहा कि किसानों की समस्याओं को लेकर जिला सर पर भी धरना प्रदर्शन किया जाएगा अगर फिर भी सरकार नहीं मानी तो राश्चिय सर पर भी धरना प्रदर्शन करने से पीछे नहीं हटेंगे आपको बता दे कि किसानों की मांगों को लेकर और उनकी समस्याओं को लेकर भाजपा कारेकरताओं ने समर्थन देना शुरू कर दिया है भाजपा कारेकरताओं का कहना है कि सरकार किसानों के अंदेखी कर रही है किसानों की धान की फसल की खरीद होने में देरी हो रही है इतना ही नहीं किसानों की फसल का भुकतान नहीं हो रहा किसानों का पिछले साल भी भुकतान अभी रहता है कारेकरताओं ने कहा कि भाजपा किसानों की समस्याओं का हल जरूरी तोर पर करवाएगी किसानों की धान की खरीद में देरी और फसल का भुकतान समय पर ना होना जैसी समस्याओं जायज है रोड जाम करते वे अशोक सिंग ने कहा कि भाजपा जिला के निर्देशा नुसार प्रदेश सरकार द्वारा किसानों के साथ किये जा रहे है अत्याचार, शोशन, धान खरीदी में विलंब, धान खरीदी का भुकतान ना करने को लेकर किसानों की आवाज उठाई जा रही है उन्होंने कहा कि आज किसानों के हित में रोड जाम किया गया है, जब तक सरकार किसानों के हित में काम नहीं करेगी, हम जिला सर पर धरना प्रदर्शन करते रहेंगे जरूरत पड़ी तो राश्ट्रिय सर पर भी धरने प्रदर्शन किये जाएंगे उन्होंने कहा कि अन्दाता की सरकार अन्देखी कर रही है उनकी फसल मंडियों में पड़ी हुई है लेकिन उसकी खरीद नहीं हो रही अगर खरीद हो भी जाती है तो किसानों का फसलों का भुपता अन नहीं मिलता जिससे किसानों की आर्थिक स्थिती गड़ बड़ा रही है इस अफसर पर जिला मंत्री अशोक सिंग, जिला पंचायत सदसे लवकेश पैकरा, मंडल अध्यक्ष सुभाश राजवाडे वह महामंत्री रमेश गुपता आदी मौझूद रहे संभाग से समादाता तुलेश्व प्रजापती की रिपोर्ट रोड जाम करके हम लोग इसलिए रखे हैं कि आज भारतिय जनता पार्टी के जिला निर्देश के अनुसार और भटगाओं मंडल में परदेश सरकार के द्वारा किसानों के साथ किये जा रहा है अत्याचार उनके खिलाब किये जाने वाले सोसन और जो धान खरीदी में विलंब हो रहा है धान खरीदने के बाद आज तक पैसा नहीं मिला है पिछले वर्स का नहीं मिला है इस साल तो भी धान खरीदी का ही लाला पड़ा हुआ है तो उसके तारतम में आज हम लोगों ने यहां नावा पारा चौक पर धर्ना प्रदरसन आवजित किया था और सांकेतिक चक्का जाम का निर्ने किया था उसी के हिसाब से हम यहां रोड पे उपस्तित है आगे भास्पा कशनल्कार के कान में जू नहीं रहें गेंगे तो हम इसको ब्यापक इस तर पी और य्रize करेंगे अगर इससे भी होगा तो हम और राष्टिय तर पर ही कर सकते हैं मलाफ्द किसानों के साथ हम नयाय नहीं होने देंगे यह इसके लिए हम committed है ऐसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सुब्सक्राइब करें धन्य वाल लिए एंटराइब